Hello guys, food for foodies में आपका स्वागत है। मैं हृतिका और आज के एपिसोड में मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही झटपट से बनने वाली dinerirecipes। आज का एपिसोड खास उन लोगों के लिए है जिनके पास में शाम को डिनर बनाने के लिए बहुत ही कम समय होता है, बच्चों की बहुत सारी एक्टिविटीज़ होते हैं या खुद का ऑफिस होता है। तो ये जो रेसिपीज़ हैं आपको बहुत हेल्प करेंगी, साथ ही जो आपके बाहर के खाने की क्रेविंग है ना उसे भी शांत करेंगी। आज के एपिसोड में मैंने जो रेसिपीज़ बनाई हैं उनके टाइम स्टैम्प के साथ मैं नाम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी। हर एपिसोड में मैं ऐसा करती ही हूँ जिससे आप उसके सामने के टाइम स्टैम्प क्लिक करेंगे तो आपको रेसिपी मिल जाएगी। और इस एपिसोड को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसमें जो पांचों रेसिपीज़ हैं ना ये बिल्कुल अलग-अलग हैं, बहुत ही अच्छी रेसिपीज़ हैं। इसमें मशरूम मटर से लेके दो तरह की टमाटर की चटनी है, मोमोज़ हैं एंड what not. तो आइए जल्दी से आज का एपिसोड शुरू करते हैं। आज की हमारी पहली रेसिपी होने वाली है पनीर मोमोज़ और उसके साथ में बहुत ही चटपटी टमाटर की चटनी। गाइस, ये रेसिपी मुझे खास करके बहुत ज़्यादा पसंद आई क्योंकि आज तक जब मैं पनीर की फिलिंग बनाती थी ना, मैं उसे सॉटे करके बनाती थी, बट ये और भी ज़्यादा शॉर्टकट है और बहुत ही बढ़िया मोमोज़ बनते हैं। I mean to good. तो आइए बनाते हैं पनीर मोमोज़ और चटपटी रेड चटनी।
आजकल ये सबके फेवरेट होते हैं, बड़ों से लेके बच्चों तक सबको मोमोज़ खूब पसंद आते हैं। तो आइए बनाते हैं आटे से बने हुए हेल्दी मोमोज़। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे आटा छाना है। इसके लिए मैं स्पेशली आटा लगा रही हूँ, वैसे नॉर्मली नहीं लगाती, जो जनरल रोटी वाला आटा होता है ना उसी से भी बना लेती हूँ। बट अब मोमोज़ के लिए स्पेसिफिकली आटा लगा रहे थे तो यहाँ पे मैंने हल्का सा नमक मिलाया है और एक चम्मच देसी घी मिलाया है। ये आटा हमारे रोटी वाले आटे से थोड़ा सा हमें टाइट रखना है, पर पूरी के आटे जितना टाइट नहीं करना। तो यहाँ पे आटा लग के तैयार है, इसे हम ढक के साइड में रख देंगे सेट होने के लिए। मीनवाइल हम फिलिंग बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है तकरीबन 300 ग्राम पनीर और उसमें डाल दी है बिल्कुल बारीक कटी हुई लाल पीली शिमला मिर्च, साथ में बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा मैंने इसमें हरा धनिया और हरी मिर्ची भी ऐड करी है। अब हम इसको सीजन करेंगे। तो सबसे पहले डाला यहाँ पे नमक। नमक आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। वैसे इस फिलिंग में थोड़ा सा ज़्यादा नमक होना चाहिए क्योंकि जो शेल होता है वो कंपैरेटिवली फीका या कम नमक वाला होता है। साथ ही हमने डाली है काली मिर्च आधा चम्मच, चिली फ्लेक्स आधा चम्मच और ऑरिगेनो सीजनिंग आधा चम्मच। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ये देखिए, अब इस फिलिंग को यहाँ पे टेस्ट करके देखिएगा। यहाँ पे जो नमक है वो हल्का सा चटक होना चाहिए। अब हम एक रेगुलर रोटी से थोड़ी सी पतली और थोड़ी सी बड़ी रोटी बेल लेंगे। ये देखिए, इसको जितना पतला हो सके आप कीजिएगा, जितनी पतली रोटी होगी उतने ही टेस्टी मोमोज़ बनेंगे। आप इसकी थिकनेस यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मोमोज़ को दो तरह से भरा है। सबसे पहले तो ये सिंपल वाला तरीका मैं आपको बता रही हूँ। साइड में हमें पानी लगा लेना है, बीच में फिलिंग रखनी है और मोमोज़ को साइड से सील कर देना है। बिल्कुल इस तरह से। अभी जो दोनों एंड्स हैं इन्हें मिला दीजिए तो एक तरह से फ्लावर जैसा मोमो तैयार हो जाता है। ये बनाने में बहुत आसान होता है। जब भी मेरे पास में कम टाइम होता है मैं यही वाला स्टाइल बनाती हूँ।
अब ये जो आजकल का पॉपुलर स्टाइल है वो, इसमें हमने एक छोटी सी पूरी ली है, उसके साइड में सबसे पहले हमें पानी लगा देना है। उसके बाद में हमें यहाँ पे रखनी है फिलिंग। बीच से हमें इसे जॉइन करना है और साइड से बिल्कुल इस तरह से प्लेट्स बनाने हैं दोनों तरफ से, और ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, बड़े अच्छे लगते हैं। अब मैं यूज़ कर रही हूँ ODDY ECOBAKE की नॉन स्टिक लाइनर। ये perforated लाइनर्स हैं, इसे आप स्टीमर में, एयर फ्रायर्स में यूज़ कर सकते हैं। तो इसे मैं सीधे निकाल के अपनी स्टीमिंग बास्केट में रख रही हूँ और इसमें हम लगा देंगे मोमोज़। मैं स्टीमिंग करने के लिए अपना AGARO का इलेक्ट्रिक pressure cooker यूज़ कर रही हूँ क्योंकि उसमें सबसे जल्दी हो जाती है, उसके बाद बार बार देखना नहीं पड़ता, जो सबसे अच्छा लगता है मुझे। तो इसके अंदर मैंने स्टीमिंग वाला स्टैंड ऑलरेडी रख दिया है, इसके साथ में ही आता है वो। और यहाँ मैं पानी डाल रही हूँ। पानी का जो लेवल है वो हमें स्टैंड से नीचे ही रखना है। इतने पानी में दो से तीन बार आप आराम से मोमोज़ बना सकते हो। अब जो बास्केट हमने रेडी करी है मोमोज़ लगा के, उसे हम अंदर फंसा देंगे। लिड को क्लोज़ करेंगे और यहाँ पे स्टीमिंग का ऑप्शन ऑलरेडी दिया हुआ है इसके प्रीसेट मेन्यूज़ में, उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। मोमोज़ को स्टीम होने में लगभग 10 टू 15 मिनट्स लगते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने प्री हीटिंग नहीं की है, इसलिए मैं इस टाइम को यहाँ पे 20 मिनट्स सेट कर दूँगी। इससे मोमोज़ आराम से हो भी जाएंगे और यहाँ पे मुझे बार बार इसे चेक नहीं करना पड़ेगा। तो that is it. इसमें एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, ये जो ऊपर हमारे पास नॉब होती है ये वेंटिंग पे होनी चाहिए, मतलब अंदर प्रेशर नहीं बनना है, इसकी स्टीम जब भी बने वो रिलीज़ होती रहे। जितने हमारे मोमोज स्टीम हो रहे थे मैंने सोचा चलो फटाफट से चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन टमाटर, चार पाँच कली लहसुन की, एक टुकड़ा अदरक का और दो कश्मीरी मिर्च। आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च और भी ले सकते हैं। और इन्हें हम बॉईल कर देंगे। इन्हें पाँच से सात मिनट गैस पे हाई फ्लेम पे बॉईल कर लीजिए। उसके बाद में जो टमाटर के छिलके हैं उन्हें हटा दीजिए। ये चटनी बहुत ही सिंपल है और बहुत अच्छी लगती है। अब इसको हमें ब्लेंड करना है। ब्लेंड करते समय यहाँ काफ़ी गर्म था इसलिए थोड़ा सा ओज आउट हो रहा है, अदरवाइज इसे ठंडा करके आप ब्लेंड कीजिएगा, बट मुझे थोड़ी सी जल्दी थी। अब पैन में मैंने डाला है ज़रा सा OLIVE OIL, साथ में बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हम हल्का सा सौटे कर लेंगे। प्याज को बस ट्रांसलूसेंट होने देना है, इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने टमाटर, मिर्च, अदरक, लहसुन को बॉईल किया था, उसका पेस्ट बनाया था वो। कश्मीरी मिर्च की वजह से आप कलर देख ही सकते हैं, इसका बहुत ही लाजवाब आया है। अब मैं इसको सीज़न कर रही हूँ। सिर्फ यहाँ पे मैंने नमक डाला है और डाला है मैगी मसाला। अब मैगी मसाला कम्प्लीटली ऑप्शनल है, बट यार हमें तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। तो ये जो चटनी है ये बन के रेडी हो जाएगी विद इन फाइव मिनट्स। जितने आपके मोमोज स्टीम होंगे उतनी चटनी बन जाएगी। एंड गेस what, momos बन के तैयार हैं। इनको गर्मा गर्म खाइए, ठंडे मत होने दीजिएगा। और गर्मा गर्म मोमोज़ ना बहुत ही अच्छे लगते हैं। दोनों शेप्स के मोमोज़ बहुत बढ़िया निकल के आए। आइए अब फटाफट से इन्हें प्लेट कर लेते हैं। तो ये रहे हमारे मोमोज़, लग रहे हैं ना एकदम टेस्टी, एकदम ऐसा लग रहा है मार्केट से अभी अभी लेके आए हैं। और सार्थक से तो बिल्कुल रहा ही नहीं जा रहा था, उसने कहा था बस मम्मा इसे लगाओ मैं फटाफट खाता हूँ। Once in a while momos is very good option. और साथ में अगर गर्मा गर्म कोई सा सूप होना तो एकदम परफेक्ट डिनर हो जाता है। एंड गाइज बस कैसे फ़ोटो खिंच पाई है ये मुझे ही पता है। You can see this boy.
How is it? बहुत टेस्टी है। Like it?
और अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने ज़्यादा जूसी हैं और इसमें जो सब्जियाँ थी वो भी प्रॉपरली स्टीम हो जाती हैं, पूरे मोमोज़ अच्छे से भरे हुए हैं। And look at it. Paneer momos काफ़ी हैवी होते हैं, इसलिए ये आपको खाते समय पता नहीं लगेगा, लेकिन जब आप इसे खा लेंगे छः सात मोमोज़ तो उसके बाद आप कुछ और खा ही नहीं सकते हो। Chutney it's too yummy.
So guys, ये थी हमारी बहुत ही चटपटी चटनी और उसके साथ में पनीर मोमोज़। ये ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान है बनाने में और आप घर में ही मोमोज़ वगैरह बना सकते हैं। बाहर तो यार पता नहीं क्या क्या डालते हैं, आप इस तरह से बनाइए एंड ट्रस्ट मी आप बिल्कुल भी मिस नहीं करोगे बाहर के खाने को। तो अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी पे और इसमें मैं बनाने वाली हूँ आलू गाजर मटर और साथ में मेथी का हमने इसमें ट्विस्ट दिया है। बहुत ही प्यारी सी सब्ज़ी है, सर्दियों में बहुत अच्छी लगती है और जैसे जैसे सर्दियाँ बढ़ेंगी मेथी भी और अच्छी आएगी, गाजर भी और अच्छी आएगी और मटर भी और मुलायम मुलायम आएगी, तो आपको इसे खाने में और ज़्यादा मज़ा आएगा। तो आइए बनाते हैं आलू गाजर मटर विथ मेथी ट्विस्ट।
आइए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही फ्लेवरफुल आलू गाजर मटर मेथी के ट्विस्ट के साथ। तो यहाँ मैंने मटर ऑलरेडी छील के रखी हुई है, साथ ही मैंने यहाँ पे ढाई गाजर ली हुई है, थोड़ा सा अदरक और हरी मिर्च लिया हुआ है। इसको हम अच्छे से कूट लेंगे। कूटे हुए अदरक और हरी मिर्च का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो अदरक को ग्रेट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये कूट के हम साइड में रख देते हैं और बाकी सब्जियों को कट करते हैं। तो यहाँ पे गाजर को भी हमें छोटा-छोटा ही काटना है। सब्जियों को अच्छा बनाने के लिए जितनी भी सब्जियां आप यूज़ कर रहे हैं, सपोज़ आप तीन सब्जियां यूज़ कर रहे हैं तो तीनों का जो साइज़ है वो ऑलमोस्ट सेम रखिए। आजकल गाजर आनी शुरू हुई हैं तो बीच में से मुलायम तो है मगर थोड़ी वाइट ज़्यादा है, बट इसको भी मैंने डाइस कर दिया है। साथ में आलू को भी हमने यहाँ पे डाइस कर लिया है। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि सब्जियों की जो कटिंग है उसका टेस्ट पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे इसे डिटेल में दिखाया है क्योंकि ये सब्ज़ी वैसे सिंपल है बट बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है। तो यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ अपनी AGARO की हनीकॉम्ब कढ़ाई। आप लोगों में से बहुत लोगों ने इसका रिव्यू मांगा था, तो सो फार सो गुड, आप देख ही रहे हैं मेरे ऑलमोस्ट हर वीडियो में ये होती है, चाहे मैं मेंशन करूँ या नहीं। तो यहाँ मैंने डाला है एक चम्मच सरसों का तेल, साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा अच्छे से चटक गया है, अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग। इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हींग और ज़ीरा पक गया है और अब बारी है इसमें अदरक और हरी मिर्च को डालने की, जो हमने कूट के ऑलरेडी रेडी किया हुआ था। इसको भी अच्छे से भून लेते हैं। अदरक को हमें तकरीबन 30 सेकंड तक भूनना है ताकि इसका कच्चापन अच्छे से निकल जाए। और अब हम इसमें सब्जियां डाल देंगे जिसमें है आलू, गाजर और मटर। सर्दियों में अगर मटर फ्रिज में रखी होती है ना तो आधा काम सॉर्टेड रहता है, चाहे इसके पराठे बनाइए चाहे आलू के साथ छौंक के खाइए, फटाफट चीज़ें रेडी हो जाती हैं। तो अब बारी है मसाले डालने की। सबसे पहले मैंने डाली है इसमें आधा चम्मच हल्दी। इस सब्ज़ी को थोड़ी सी बाइंडिंग देने के लिए, बॉडी देने के लिए हम इसमें डालेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच इसमें जाएगा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं और बिल्कुल ज़रा सी मैं लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ क्योंकि हम ऑलरेडी हरी मिर्च इसमें डाल चुके हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अब ये मसाले इन सब्जियों के साथ में थोड़ी देर तक पकेंगे। इसे बनने में 10 से 15 मिनट लगते हैं। धीमी आंच पे ही इसे पकाना है। बीच में एक दो बार इसे उठा के आप चलाते रहिए। यहाँ पे आपने नोटिस किया होगा कि मैंने इसमें अलग से कोई भी पानी नहीं डाला है। इसे हम धीमी धीमी आंच पे भूनते हुए पकाएंगे। हो सकता है कढ़ाई के नीचे हल्का सा लगे भी, बट जो मॉइस्चर सब्जियों में ऑलरेडी है उसी से सब्ज़ी पक जाएगी। अभी थोड़ी सी कसर थी तो मैंने ढक दी और अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ी सी मेथी। ये तकरीबन 100 ग्राम मेथी है। इसको हमने धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है और अब हम इसे सब्ज़ी में मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास मेथी नहीं है तो आप थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं या फिर आप चाहें तो इस स्टेप को आप स्किप भी कर सकते हैं। मेथी को डाल के हमें तकरीबन दो से तीन मिनट तक पकाना है जब तक कि मेथी पक नहीं जाती। और अब मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच अमचूर और आधा चम्मच गरम मसाला। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, चलाते हुए 30 सेकंड के लिए पकाएंगे और आपकी जो सब्ज़ी है वो रेडी हो जाएगी। गाइस लुक एट it, ये सब्ज़ी हो और गर्मा गर्म रोटी, एकदम सॉर्टेड डिनर है या नहीं? वेल, मुझे तो ऐसी सिंपल सब्जियां बहुत अच्छी लगती हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर से बताइएगा। वेल, ये सब्ज़ी Tiffin के लिए भी बहुत ही बढ़िया है। आप चाहें तो गाजर को काट के रात में फ्रिज में रख सकते हैं और सुबह सुबह सब्ज़ी बना सकते हैं। इसके साथ मैं रोटियां पैक कर रही हूँ और यूज़ कर रही हूँ ऑडी का यूनी रैप। ये पेपर फॉइल है, हेल्थ के लिए भी अच्छा है और एनवायरनमेंट के लिए भी, प्लस ये रीयूजेबल भी है, मतलब आप इसे एक से ज़्यादा बार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारा Tiffin भी बनके तैयार है। इस तरह की सिंपल सब्जियां रात के खाने में ज़रूर इंक्लूड कीजिए, फाइबर भी जाएगा और हेल्दी तो होती है।
सो गाइस, ये थी हमारी आलू गाजर मटर मेथी और ये मतलब बहुत ही बढ़िया बनती है, हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी है। इसके साथ में आप परांठे बनाइए एकदम गरम-गरम। इस सब्ज़ी को बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। आप इसे चाहें तो pressure cooker में भी बना सकते हैं, बट मैं इसे कढ़ाई में रिकमेंड करूँगी क्योंकि खिली खिली बनती है, बिल्कुल बहुत अच्छी लगती है। तो अब चलते हैं अपनी अगली रेसिपी पे और इसमें हम बनाने वाले हैं veggies in hot garlic sauce. बनाने में बहुत आसान, डिनर का बहुत ही प्यारा सा ऑप्शन और आपको मतलब जैसे बाहर चाइनीज़ खाने की क्रेविंग होगी ना तो आप ये खाइए, हेल्दी है, टेस्टी है, वेजीज से भरा हुआ है, प्लस ये डाइटिशियंस भी रिकमेंड करते हैं।
आइए बनाना शुरू करते हैं वेजीज एंड garlic sauce. ये बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ दिसानो olive oil. इसे हम डालेंगे कढ़ाई में। बिल्कुल एक चम्मच olive oil हमें यूज़ करना है, यहाँ पे बिल्कुल ज़्यादा olive oil नहीं डालना। इसको हम अच्छे से कढ़ाई में फैला देंगे। दिसानो olive oil Indian cooking के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि इसका अलग से कोई भी महक वगैरह नहीं आती, कोई टेस्ट नहीं आता है। And this is extra light version, तो काफ़ी टेस्टी है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने लहसुन और अदरक को अच्छे से ब्राउन कर लिया है। यहाँ पे अदरक बहुत थोड़ा सा, एक छोटा सा टुकड़ा, जैसे कि एक लहसुन के बराबर, और लहसुन है चार से पाँच कली। इसमें हम प्याज डाल देंगे डाइस किया हुआ। साथ में बहुत सारी सब्जियां यहाँ पे मैंने तैयार करके रखी हैं। ये थोड़ा सा सागा प्याज था, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। साथ में ब्रोकली थी, लाल पीली शिमला मिर्च थी, बीन्स थी। आजकल जितनी सब्जियां आ रही हैं आप वो सारी सब्जियां इस सब्ज़ी में ऐड कर सकते हैं।
अगर आप पसंद करते हैं तो कॉलीफ्लावर, मशरूम ये सब कुछ इसमें जा सकता है। बड़ी प्यारी सी रेसिपी बन के निकलती है। इसके साथ में आपको कुछ भी एक्स्ट्रा भी नहीं चाहिए, मतलब रोटी चावल भी नहीं चाहिए। मुझे तो इतनी पसंद आती है कि मैं दो बोल भर के ये पूरा सब्ज़ी ही ले लेती हूँ। तो यहाँ पे हम सब्ज़ियाँ ऐड करेंगे, साथ में थोड़ा सा सागा प्याज ऐड कर देंगे और इन सारी सब्जियों को खूब अच्छे से भून लेंगे। अब इसको सीज़न कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें जा रहा है एक चम्मच नमक। नमक हम बाद में भी एडजस्ट कर लेंगे जब सॉसेस पड़ जाएंगे उसके बाद। और साथ में आधा चम्मच हम इसमें काली मिर्ची डालेंगे क्रश करके। फ्रेश क्रश काली मिर्च का इसमें फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। तो यहाँ पे देखिए सब्ज़ी को हमें हाई फ्लेम पे ही पकाना है। हल्का सा ढक देंगे। ढकने के बाद हमेशा फ्लेम को लो कर दीजिए, कभी भी हाई फ्लेम पे ढकना नहीं है सब्ज़ी को। तो यहाँ पे सारी वेजीज हमारी अच्छे से सॉटे हो गई हैं और अब हम इसमें डालेंगे सोया सॉस। तो यहाँ पे मैं डार्क सोया सॉस यूज़ कर रही हूँ। इसमें हम दो चम्मच डार्क सोया सॉस डाल देंगे। इसी से हमारी ग्रेवी में कलर आने वाला है, इसीलिए थोड़ी सी ज़्यादा डाली है। साथ ही हम इसमें दो चम्मच विनेगर भी डालेंगे। अगर आपको थोड़ा सा ज़्यादा टैंगी पसंद हो तो आप इसमें विनेगर की क्वांटिटी हल्की सी बढ़ा भी सकते हैं। लास्ट में इसमें डाल रही हूँ tomato sauce plus chilli sauce. ये मैगी की टॉम चिली वाली सॉस है। आप चाहें तो इसमें टोमेटो सॉस अलग और चिली सॉस, ग्रीन चिली या फिर रेड चिली सॉस अलग से डाल सकते हैं। इन सॉसेस को भी हमें 15 से 20 सेकंड तक चलाते हुए पकाना है। सॉसेस को पकाना बहुत ज़रूरी है, इससे टेस्ट इन्हेंस होता है। और अब मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ आधा लीटर पानी। यहाँ पे पानी के साथ में वेजीज़ को हम एक बॉयल आने के लिए पकाएंगे। मीनवाइल इसकी ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए हम इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। अब अगर आप रात के टाइम कॉर्नफ्लावर खाना अवॉइड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ओट्स का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। दो चम्मच ओट्स का पाउडर डाल दीजिए, बस उससे जो ग्रेवी है वो इतनी क्लियर नहीं आती है। यहाँ पे मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लावर को पानी में घोल के ऐड कर दिया है। कॉर्नफ्लावर इस ग्रेवी को अच्छे से गाढ़ा कर देगा। यहाँ पे मैंने इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं किया है, बहुत ही हल्का सा मैं इसमें थिकनेस लाना चाहती थी, बाइंडिंग लाना चाहती थी, इसलिए मैंने कॉर्नफ्लावर ऐड किया है। साथ में डाल देंगे इसमें पनीर। यहाँ पे आप फ्राइड मशरूम्स भी ऐड कर सकते हैं। लास्ट में इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच चीनी। ये चीनी सारे टेस्ट को बैलेंस करेगी। जो हमने विनेगर डाला है ना, उससे बैलेंस करने के लिए चीनी बहुत ज़रूरी होती है। थोड़ा सा सागा प्याज और गया और हमारी बहुत ही tasty veggies in hot garlic sauce ready हो गई हैं। और अगर आपको ये ग्रेवी थोड़ी पतली लग रही है तो कॉर्नफ्लावर की क्वांटिटी को आप वन टीस्पून पर मेजरिंग कप कर सकते हैं। बट ये रखने के बाद में और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, इसीलिए मैंने इसे वन टीस्पून डाला है दो मेजरिंग कप पानी पे। इसको मैं सर्व कर रही हूँ प्लेन राइस के साथ में। ऊपर से इस पे हम डालेंगे थोड़े से टोस्टेड सेसमी सीड और थोड़े से spring onion greens. And look at it, ऐसा लग रहा है ना किसी रेस्टोरेंट से मिला आपको। और इसका जो टेस्ट है वो आपके अकॉर्डिंग है। जाड़ों की धूप हो और ये प्लेट हो, वैसे तो ये डिनर आइडिया है बट लंच में भी मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये मैं जानना चाहूँगी, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
So guys this is one of my favourite recipe. I mean मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। <laughs> एंड ये ना पूरा बोल और राइस मैं और कम कर लेती हूँ इसमें। और जाड़े में आप खाइए, बहुत अच्छा लगता है। You can hear the crunch of veggies क्या टेस्ट है। Do give to try इसमें ना थोड़ी सी ग्रीन चिलीज और ऐड करना तो और मज़ा आ जाएगा।
सो गाइज़ कैसी लगी आपको हॉट GARLIC SAUCE में VEGGIES वाली रेसिपी? वेल ये मेरी पर्सनल फेवरेट है, इसे मैं ऐसे ही बोल भर के खा जाती हूँ और चाहे राइस हो या ना हो, इसमें पनीर डालने से इतनी रिच हो जाती है और काफ़ी फिलिंग है। और आपको ना बाहर जैसे चाइनीज़ खाने की कभी कभी क्रेविंग होती है तो आप ये बना के खा सकते हैं, कभी कभी तो वो भी खा सकते हैं, बट ये बनाइए अक्सर एंड इट्स वेरी हेल्दी। तो अब चलते हैं अपनी अगली रेसिपी पे और इसमें बनाने वाली हूँ ड्राई matar mushroom. ये जो सब्ज़ी है ये मैंने कभी अपने बचपन में खाई थी एंड में मैंने जिन जिनके यहाँ खाई थी मैंने उन्हें फ़ोन किया, मैंने उनसे मालूम किया कि ये वाली सब्ज़ी कैसे बनती है और उसके बाद में मैंने इसे रिक्रिएट किया एंड गाइस इट इज़ यमी। लेकिन इसको बनाते समय जब आप मशरूम या मटर यूज़ करें वो सर्दियों वाले ही करें, क्योंकि दोनों चीज़ें मुलायम होना बहुत ज़रूरी है। इससे जो सब्ज़ी है उसका टेस्ट तो बढ़ता ही है और you know जल्दी पकती है। तो आइए बनाते हैं matar mushroomdry.
आइए बनाना शुरू करते हैं matar mushroomdry। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें मशरूम्स को वॉश करना है अच्छे से। तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी में मशरूम्स को डाल दिया है। पहले मैंने इसे सिंपल पानी से ऐसे ही धो लिया था, उसके बाद में गर्म पानी में भी डाल दिया है। इन्हें हमें गर्म पानी में बहुत ज़्यादा देर भिगो के नहीं रखना है ताकि जो कुकिंग है वो स्टार्ट नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे मशरूम्स हमारे रेडी हैं, ये देखिए प्रॉपरली साफ़ हो गए हैं। अभी इसमें कोई भी कुकिंग स्टार्ट नहीं हुई है और अब हम इसको कट कर लेते हैं। जो बहुत ज़्यादा बड़े मशरूम्स होंगे उन्हें हमें चार पार्ट में करना है और जो छोटे मशरूम्स होंगे उनको दो पार्ट में कर लेंगे। बेसिकली सिंपल सा फंडा है कि मशरूम्स को हमें सेम साइजेस के पीसेस में कट करना है। तो यहाँ पे मैंने डाला है इसमें आधा कप दही, नॉर्मल जो घर में दही रखा था वही ऐड किया है, हंकट बनाने की ज़रूरत नहीं है। साथ में आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च इस्तेमाल करी है। साथ ही मैं इसमें आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। इसे हमें अच्छे से मिक्स करके एक तरफ रख देना है। बहुत ज़्यादा देर मैरिनेट करने की ज़रूरत नहीं है इसे, सिर्फ जितना हम मसाला वगैरह प्रिपेयर करेंगे उतना ही। तो यहाँ पे टमाटर को भी हम चॉप कर लेते हैं। यहाँ दो मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, एक हरी मिर्ची ली है और इसको हम चॉप कर लेंगे। यहाँ पे हमें टमाटर को पीस के यूज़ नहीं करना है, इसे चॉप करके ही करना है, इससे भी टेस्ट में फ़र्क आता है। तो यहाँ पे टमाटर भी हमारा रेडी हो गया है। प्याज मैंने ऑलरेडी बारीक काट के रखा है, अदरक लहसुन कूट के ऑलरेडी रखा हुआ है। तो कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। इसमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं यूज़ करने वाले हैं, उसके बाद भी ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी। तेल डाल के हम थोड़ा सा कढ़ाई में अच्छे से फैला देंगे और अब डालेंगे इसमें एक चम्मच ज़ीरा।
ज़ीरे को हम स्प्लटर करने देंगे और जैसे ही ज़ीरा स्प्लटर कर जाएगा हम डालेंगे एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे और जैसे ही प्याज ट्रांसलूसेंट हो जाएगा हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन जो मैंने कूट के रखा हुआ है। इसमें ज़्यादा लहसुन है, बहुत ही कम अदरक है। मानिए चार कली लहसुन तो उस पर एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का। और अब हम इसमें अपने रेगुलर सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर आधा चम्मच, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ। नमक यहाँ पे मैंने कम इसलिए डाला है क्योंकि हमने मशरूम को भी मैरिनेट करते समय नमक ऐड किया था, तो बाद में देख लेंगे जो भी एडजस्ट करना होगा, बट ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब सूखे मसालों को हमें थोड़ा सा भून लेना है और इसमें ऐड करना है बारीक कटा हुआ टमाटर। इसी वजह से मैंने टमाटर को पहले चॉप करके रखवाया था। जब भी हम ड्राई मसाले डालेंगे उसके पहले हमें टमाटर को चॉप करके या पीस के तैयार रखना है। अब टमाटर को हम हल्का सा पका लेंगे। ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो गया है, बिल्कुल मशी हो गया है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप मटर। मेक श्योर टमाटर अच्छे से पक जाना चाहिए, उसके बाद ही मटर डालिएगा, अदरवाइज़ मटर गलने में बहुत दिक्कत करेगी। अब हम ऐड कर देंगे इसमें मैरिनेट किया हुआ मशरूम। मशरूम जैसे जैसे पकेगा वैसे वैसे वो पानी छोड़ेगा और उसी पानी में हम मटर को पकाएंगे। इस सब्ज़ी में हम अलग से कोई भी पानी ऐड करने वाले नहीं हैं। फ्लेवरिंग के लिए यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कसूरी मेथी और इसे भी हम मिक्स कर देते हैं। और इससे में इतनी बढ़िया खुशबू आ रही थी इससे कि क्या कहना। अब हम इसे ढक के पहले पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाएंगे ताकि मशरूम का पानी जो है, दही का पानी जो है वो अच्छे से सूख जाए और उसके बाद में इसे धीमी आंच पे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए पकने देंगे। इससे ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी तरह भुन के तैयार होगी और जो इसके फ्लेवर्स हैं वो बिल्कुल अलग तरीके के आएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है, मटर अच्छे से गल गई है। यही इसके पकने की निशानी है कि मशरूम तो बहुत जल्दी पक जाता है। ऊपर से डालिए हरा धनिया और चाहे इसे Tiffin में पैक कीजिए या रात में डिनर में खाइए रोल बना के। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी है। आप मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये ड्राई matar mushroom की रेसिपी कैसी लगी और जब भी गेस्ट आने वाले हो ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
सो गाइस, कैसे लगी आपको ये matar mushroomdry? और इसे बनाइएगा ज़रूर, पराठों के साथ में सर्व कीजिए। मैंने इसे बथुए के पराठे के साथ में रोल करके सर्व किया था and it was just yummy. अब चलते हैं अपनी लास्ट रेसिपी पे और इसमें बनाने वाली हूँ बेसन के पराठे और टमाटर की चटनी। ये जो टमाटर की खट्टी मीठी चटनी है ये मेरी मम्मी बचपन में बनाया करती थी और आलू के पराठों के साथ में, और सार्थक को मैं आज भी आलू के पराठों के साथ में ही देती हूँ। बट कई बार क्या होता है कि हम लोगों को थोड़ा लाइट खाना होता है तो हम लोग ये बेसन के पराठे बनाते हैं। तो ये पराठे थोड़े से ड्राई होते हैं, मैंने इसे बहुत कम घी में बनाया है, अदरवाइज इनके ऊपर अच्छे से घी या बटर लगाया जाता है। बट डिनर में I generally avoid की चीज़ें कुछ भी हैवी हो,
ये पराठे वैसे आलू टमाटर की जो झोल वाली सब्जी होती है ना, उसके साथ में बहुत अच्छे लगते हैं। तो आइए बनाते हैं खट्टी मीठी टमाटर की चटनी और उसके साथ में बेसन के पराठे।
आइए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही चटपटा बेसन का पराठा और उसके साथ में बनाएंगे टमाटर की चटनी। तो यहाँ हमें लेना है एक कटोरी बेसन। अब जिस कटोरी से हमने बेसन नापा है उसी कटोरी से आधा कटोरी हम गेहूं का आटा इसमें डाल रहे हैं। साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, ज़रा सा हरा धनिया बिल्कुल बारीक कटा हुआ, साथ में बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को बिल्कुल जितना छोटा हो सके उतना छोटा काटिएगा। साथ ही हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच चला जाएगा क्योंकि हम ये पराठा खाली चटनी के साथ में खाने वाले हैं। ज़रा सी हम इसमें हल्दी डालेंगे, बिल्कुल ज़रा सी इसमें डालेंगे लाल मिर्च। साथ ही इसमें आधा चम्मच अजवाइन हम हाथ से क्रश करके डालेंगे ताकि खूब अच्छी सी खुशबू आए। एक चम्मच इसमें जाएगा सरसों का तेल। तेल ज़्यादा बिल्कुल मत डालिएगा, अदरवाइज़ इसका कड़छाने का टेस्ट आने लगता है। धनिया थोड़ी सी और ऐड कर देती हूँ इसमें। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हम पराठे का आटा लगाना शुरू करते हैं। पराठे का जो आटा है उसे हमें थोड़े-थोड़े पानी को डाल के लगाना है। ये आटा स्टिकी होता है, मतलब बेसन को जब आप मारते हैं ना, स्टिकी होता है। अब आटा जितने हमारा सेट हो रहा है उतने हम टमाटर की चटनी बना लेते हैं। कढ़ाई में हम एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे, साथ ही आधा चम्मच ज़ीरा डालेंगे। जैसे ही ज़ीरा चटकने लगेगा हम इसमें अदरक और हरी मिर्च डाल देंगे। यहाँ पे मैंने बहुत सारी हरी मिर्च काटी हुई है क्योंकि ये जो टमाटर की चटनी है ये तीखी, खट्टी, मीठी, बड़ी ही फ्लेवरफुल होती है। यहाँ पे मैंने पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, उन्हें रफली काट लिया है और इसी में डाल दिया है। इनके ऊपर जाएगा एक चम्मच नमक और इसके बाद हम टमाटर को गलने तक पकाएंगे। बड़ी सिंपल सी रेसिपी है, इसके लिए ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं चाहिए। और जब कभी आपका मन करे कि कुछ ऐसा खाना है चटपटा टाइप का और सिंपल, तो आप ये चटनी बना सकते हैं। अब जितने टमाटर हमारे गल रहे हैं, मैंने यहाँ पे सौ ग्राम टुकड़ा लिया है गुड़ का, इसको ग्रेट कर लिया है। ये देखिए दस मिनट बाद टमाटर थोड़े-थोड़े मशी हो रहे थे, वैसे मैंने इन्हें थोड़ी देर और पकने दिया और उसके बाद टमाटर खूब अच्छे से गल गए थे। ये देखिए बिल्कुल इसका छिलका अलग हो जाना चाहिए। आप चाहें तो छिलका रिमूव भी कर सकते हैं, उसके लिए आपको टमाटर को हल्का सा ब्लांच करना होगा। अब यहाँ पे मैंने गुड़ ऐड कर दिया है। गुड़ को डालने के बाद में इसे ढक के पाँच मिनट के लिए पका लीजिए। पाँच सात मिनट में ही आप देखेंगे टमाटर की चटनी जो है वो गाढ़ी होने लगेगी। तो यहाँ पे चटनी हमारी बनके बिल्कुल रेडी है। इसको टेस्ट करके अपने अकॉर्डिंग आपको लगता है कुछ खट्टा मीठा ज़्यादा होना चाहिए, नमक होना चाहिए, तो वो एडजस्ट कर लीजिए। मीनवाइल हम पराठे बना लेते हैं। इनको हम हल्का सा परथन लगा के सेक लेंगे और खूब अच्छे गरम तवे पर डालेंगे। पहले एक तरफ से इसको चितियाँ आ जाने देंगे, उसके बाद पलटेंगे, ऊपर से थोड़ा सा घी लगाएंगे। बेसन की टेंडेंसी होती है पकने के बाद में वो और ड्राई हो जाता है, तो इन पराठों में घी थोड़ा अच्छे से लगता है, बट मैंने कम लगाया है क्योंकि ये मैं डिनर के लिए बना रही थी।
दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा सा घी लगा के एकदम गोल्डन हो जाने तक इसे सेकना है। अच्छे से प्रेस करके सेकिएगा क्योंकि पराठे हल्के से मोटे होते हैं अपने रेगुलर गेहूं की रोटी या पराठे से, ये अंदर तक अच्छे से सिक जाने चाहिए। और बस फटाफट से हमारा डिनर बनके तैयार है। तो यहाँ पे हमारे पराठे तैयार हैं। इसके साथ में हम सर्व कर देते हैं टमाटर की चटनी। वैसे इन पराठों के साथ में आलू टमाटर की सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि उसमें ये अच्छे से भीग जाते हैं। तो ये हमारे बहुत ही बढ़िया से पराठे और चटनी का कॉम्बिनेशन तैयार है। आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर से बताइएगा और ऐसी और रेसिपीज़ के लिए हमें फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब आइए एक पराठे को तोड़ के देखते हैं। ये देखिए बहुत ही खसखसा पराठा हमारा बना हुआ है और इसको हम टमाटर की चटनी में डिप करते हैं। बस मुंह में ना पानी आ रहा है।
सो गाइस, ये थी हमारी आज की रेसिपीज़ एंड आपको ये एपिसोड कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर से बताइएगा। साथ ही जिनके लिए ये एपिसोड हेल्पफुल हो या आपके लिए एपिसोड हेल्पफुल हो तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में कीजिएगा। मुझे बहुत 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 हेल्प मिलती है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और बेल आइकन हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिलहाल इतना ही आज के एपिसोड में, जल्दी ही मिलेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए keep watching and bye bye.